सब जेनरिक मेडिसीन का व्याब बढ़े उसका यूज बढ़े है उसके लिए हमारा मंत्रा लेने कई कदम उठाए है पर आधनी नरेंद्रबाय मोदी के निदे शनु साब देश में देश के कोई परिवार के कोई लोग विनाद दवाई मिलने से मनने की नोबत नहीं आने चा 4330 जितने जनु स्रतु के अंदर खो ले गए है जहाँ ब्रांडेट के अलावा जनरिक मेडिसीन मिलती है आज विश्व में 6 गोली खाये उसमें से एक गोली इंडिया में बनी हुई जनरिक मेडिसीन की होती है विसуса में फायो टैबलेट्स में से एक टैबलेट्स INडिया मे बनी हुई जेनरिक मेडिसीन की होती है जेनरिक मेडिसीन और ब्रांडेड मेडिसीन के बीच में कोई फर्क नहीं होता है लेकिन ब्रांडेड मेडिसीन की प्राइज जादी होती है और हमारे जैसे देश में कोई गरीब परिवार या मध्यमवर के परिवार के दद्धी को सस् जिसमें जेनरिक मेडिसिन का popularity बढ़े और Medical Council of India ने एक advisory जारी किया है advisory के अनुसा उसने जेनरिक के उन्होंने branded के साथ जेनरिक नाम भी लिखना है और लास्ट में हमने ये भी निरने किया है कि जेनरिक नाम बड़ा लिखना है जो branded नाम है टेड नेम है उससे two font salt नाम का बड़ा लिखके उसकी popularity बढ़ाने के लिए हमने दिरने किया है उससे जेनरिक मेलेशिन का व्याब बड़ेगा अच्छा दूसरा सब कोई ऐसा प्रस्ताप भी है कि जो private जो medical stores है उनमें एक रैक जेनरिक दवाईयों की भी रखी जाए कोई ऐसा बविश में कोई प्रस्ताप भी है आज के दिन में हमने जनवश्वदिश तूर के माध्यम से जनरिक मेडिसिन बेचना शरू किया है दिरे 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 देश में जनरिक मेडिसिन का प्रडॉक्शन भी बढ़ने लगा है और दिरे-दिरे उप देश में व्यापक रूप में जनरीख मेडिसीन का उप्योग हो, वो दिशा में काम शरूठी किया है जैसे कि आज वरतवान समय में कई से डिसीज है, वो डिसीज में permanent medicine लेनी पडती है पर्मेनेट मेडिसिन लेनी पड़ती है, रायाबिटिक पेशंट है, पर्मेनेट मेडिसिन लेनी पड़ती है, काडियाक पेशंट है, पर्मेनेट मेडिसिन लेनी पड़ती है, कैंसर पेशंट है, पर्मेनेट मेडिसिन लेनी पड़ती है, वेसी स्थिती में देश में हर साल 65 लाक परिवार जो बिलो पावटी के नीचे चले जाते हैं उसके हित में हर एक व्यक्ति आपने स्वास्थाई के लिए आवर्शक मेडिसीन उसको सस्ते दर्में उपलब्द हो वो दिशा में हम काम कर रहे हैं इसलिए हम जैनरिक मेडिसीन को आगे बढ़ा रहे हैं